नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the V I P T V के एक और नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे पहले टेस्ट के बारे में, जहां पर आज पांचवें दिन भारतीय बल्लेबाजों ने अपने ही घर में टीम इंडिया की ऐसी लुटिया डुबोई कि दुनिया का हर भारतीय फैंस टीम इंडिया के इन खिलाड़ियों को कोस रहा है। दोस्तों आपको बताएंगे किसकी गलती की वजह से टीम इंडिया जीते हुए मैच को हार गई, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वही दोस्तों, अगर आप चाहते हैं भारतीय टीम दूसरे मैच में अंग्रेजों पर पलटवार करे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए आपका ज्यादा समय न लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों चेन्नई टेस्ट में हुए बेहद रोमांचक मुकाबले में टीम इंडिया को शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा है। आखिरी दिन के खेल में भारत को मैच जीतने के लिए तीन सौ इक्यासी रन चाहिए थे और नौ विकेट बचे हुए थे। तो ऐसे में किसी ने भी ये नहीं सोचा था कि भारतीय टीम अंग्रेजों के सामने इस तरह से अपने ही घर में घुटने टेक देगी। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से टीम इंडिया ने अजिंक्य रहाणे की कप्तानी में ऑस्ट्रेलिया में लड़कर हारे हुए मैच को जीती थी, ठीक उसी तरह सभी भारतीय फैंस टीम इंडिया के खिलाड़ियों से वहीं लड़ने की जज्बा की उम्मीदें किए थे। अगर इस मैच को टीम इंडिया जीत नहीं सकती थी तो ड्रॉ जरूर करा सकती थी, लेकिन भारतीय बल्लेबाजों ने आज लंच के पहले ही अंग्रेजों के सामने जिस तरह से घुटने टेके, इसकी उम्मीद किसी ने नहीं की थी। जी हाँ दोस्तों, भारतीय बल्लेबाजों ने अपने घटिया बल्लेबाजी से भारतीय फैंस को ऐसा दर्द दिया है जिसे काफी समय तक भुलाया नहीं जा सकता है। चार सौ बीस रनों के जवाब में रोहित ने तो कल ही अपना विकेट फेंक दिया था, लेकिन फिर भी आज शुभमन गिल और चेतेश्वर पुजारा से अच्छी बल्लेबाजी की उम्मीदें थी। लेकिन टीम की सबसे बड़ी उम्मीद चेतेश्वर पुजारा इस पारी में फिर से नाकाम रहे और महज पंद्रह रन बनाकर आउट हो गए। हालांकि गिल ने अच्छी बल्लेबाजी की, लेकिन वे भी हमेशा की तरह पचास रन बनाकर अपना विकेट फेंक दिए और गिल के रूप में आज भारत को आधे घंटे में ही आज दूसरा झटका लग गया। दोस्तों गिल के आउट होने के सदमे से टीम इंडिया उबर पाती कि एक और बड़ा झटका जेम्स एंडरसन ने दे दिया, जब एक ही ओवर में गिल को तो बोल्ड किया ही और तीसरे ही गेंद पर उपकप्तान रहाणे को भी बोल्ड कर दिया और इस तरह एक ही ओवर में जेम्स एंडरसन ने भारतीय टीम के दो बड़े विकेट ले लिए। रहाणे दूसरी पारी में भी टीम को निराश किए और बिना खाता खोले ही चलते बने। दोस्तों बयानबे रन पर चार विकेट गंवाने के बाद टीम इंडिया ऐसी ही मुश्किल में थी, तो ऐसे में एक बार फिर सभी की निगाहें ऋषभ पंत पर टिक गई। फिर एक बार ऑस्ट्रेलिया की तरह यहां पर भी चमत्कार करेंगे और टीम इंडिया को मुश्किल से निकालेंगे। लेकिन दोस्तों पंत भी आज क्रीज पर टिकने की जहमत नहीं दिखा पाए। अपने तूफानी स्पेल में गेंदबाजी कर रहे जेम्स एंडरसन ने पंत को भी आज कोई चमत्कार करने नहीं दिया और महज ग्यारह रन पर ही उन्हें पवेलियन भेज दिया। इस तरह आधी भारतीय टीम एक सौ दस रन पर ही पवेलियन जा चुकी थी। तो ऐसे में पहले पारी में नाबाद रहने वाले वॉशिंगटन सुंदर भी दूसरी पारी में टीम इंडिया की लूटिया डुबोने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
और वे भी इस मुसीबत में बिना खाता खोले ही आउट हो गए। और दोस्तों लंच तक ही भारतीय बल्लेबाजों ने अपनी हार तय कर दी, जब एक सौ सत्रह रन पर छह बल्लेबाजों ने अंग्रेजों के सामने घुटने टेक दिए। हालांकि कप्तान कोहली एक छोर पर अपनी टीम को हार से बचाने की भरपूर कोशिश करते रहे।
लेकिन दूसरे छोर से विकेट गिरते रहे। लंच के बाद अश्विन भी अंग्रेजों के सामने टिक नहीं सके और नौ रन बनाकर वे भी चलते बने। दोस्तों एक सौ इकहत्तर रन पर सात विकेट गिर जाने के बाद कोहली के लिए भी इस मैच को बचाना आसान नहीं था और वे भी दबाव में आ गए, जिसके वजह से बहत्तर रन बनाकर स्टोक की गेंद पर बोल्ड हो गए और यहीं से टीम इंडिया की पूरी उम्मीद खत्म हो गई और भारतीय टीम पहला टेस्ट मैच अपनी ही धरती पर हार गई। दोस्तों इस मैच में टीम इंडिया ने कई गलतियां की, जिसकी वजह से उन्हें हार का सामना करना पड़ा। भारतीय टीम के चार बड़े दिग्गज रोहित, पुजारा, रहाणे और कोहली जैसे बल्लेबाज अंग्रेज गेंदबाजों के सामने रन नहीं बना पाए। रोहित और रहाणे ने तो दोनों पारियों में टीम की लुटिया डुबोई।